दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि AU small finance bank में zero balance saving account online open कैसे करना है, ठीक है? इसके लिए सबसे पहले आपको इस पेज पे आना है। इस पेज पे आने के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पे आएंगे, ठीक है? यहाँ पे देखिए नो चार्जेस, ठीक है? योर मोबाइल नंबर, आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है जो आपका पैन कार्ड से लिंक हो, ओके? मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओटीपी आने के बाद आपको ओटीपी यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा एप्लीकेंट डिटेल्स का, हाउ टू अप्लाई। यहाँ पे आपको कुछ डिटेल फिल करनी है, जैसे कस्टमर का phone number, first name, middle name, last name, इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ और इसके बाद आपका ईमेल एड्रेस। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको आपका पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है। इसके बाद आपकी मंथली इनकम, इसके बाद आपको एरिया का पिन कोड और आपकी क्वालिफिकेशन और आपका जेंडर, ठीक है। सारी डिटेल फिल करने के बाद आपको क्रॉस चेक कर लेना है। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे परमिशन अलाउ कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, apply for saving account 7.2% per annual on AU saving account with monthly interest pay out. सबसे नीचे देखिए ऑप्शन आ रहा है mobile number linked with Aadhaar. जो भी आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, एंटर योर पैन डिटेल, ठीक है। आपको यहाँ पे आपका पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है और पैन कार्ड का नंबर वेरीफाई होने के बाद यहाँ पे ग्रीन टिक बना हुआ आ जाएगा और आपका नेम भी नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। इसके बाद आधार वेरिफिकेशन, आपको यहाँ पे अपना 12 डिजिट का आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है। इसके बाद नीचे आई ऑथोराइज पे टिक करना है और गेट आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको वेरीफाई करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, वेरीफाइंग डिटेल्स, ठीक है। आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड उसकी जो डिटेल्स होती है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे फैच हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने ये वाला आएगा, फ्यू मोर डिटेल्स रिक्वायर्ड। अब यहाँ पे आपको 4 स्टेप कंप्लीट करने हैं, personal information, family information, address और ऑक्यूपेशन डिटेल। सबसे नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। अब पहला स्टेप है आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ठीक है। यहाँ पे आपका name and photo as per Aadhaar card, ठीक है, शो हो जाएगी, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और मोबाइल नंबर। नीचे आ जाइए, यहाँ पे आपका मैरिटल स्टेटस और नीचे आपका ईमेल एड्रेस, ठीक है। ईमेल एड्रेस ग्रीन टिक होने के बाद आपको सबमिट डिटेल पे नीचे क्लिक करना है। सेकंड स्टेप है family information, father name, mother name, अगर आप मैरिड हैं तो वाइफ नेम और सिंगल हैं तो ये वाला ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। इसके बाद नीचे नॉमिनी, फिलहाल मैं इसे नो लेटर पे टिक कर देता हूँ और सबमिट डिटेल पे क्लिक कर देता हूँ। थर्ड है हमारा एड्रेस, ठीक है, माई आधार एड्रेस, जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस होगा वो यहाँ पे शो करेगा। अगर आपको चेंज करना है तो आप नो पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। तो मेरे को यही रहने देना है तो मैं अपडेट एड्रेस पे टिक कर देता हूँ। लास्ट स्टेप है हमारा ऑक्यूपेशन डिटेल्स, ठीक है। आप जिस तरह के सेक्टर में जॉब करते हैं, भाई आपका सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, स्टूडेंट है, अनएम्प्लॉयड है, ठीक है, किसी भी तरह का यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप है, आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड एम्प्लॉय डिटेल और नीचे आपका योर एनुअल इनकम, ठीक है, जो भी आप जिस क्राइटेरिया में आते हैं आप वो सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद सबमिट डिटेल पे टिक कर दीजिए।
देखिए लिखा हुआ आ गया थैंक यू राहुल. चारों स्टेप हमारे ग्रीन टिक हो चुके हैं, कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पे एडिट डिटेल का भी ऑप्शन आ रहा है, आप चाहें तो वापस यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं, ठीक है। चेक करने के बाद कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। फाइनल रिव्यू, जो भी डिटेल आपने भरी है सबकी सब यहाँ पे आपके सामने आ जाएंगे, आप यहाँ पे क्रॉस चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपकी जो बैंक है उसकी जो ब्रांच होती है आपके नियर बाय वो भी यहाँ पे शो कर रही है, आप चाहें तो उसे चेंज भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। चेक करने के बाद कंफर्म डिटेल पे टिक कर दीजिए। इसके बाद ये ऑप्शन आ जाएगा choose an account type that suit you, यानी कि जिस तरह का आपको अकाउंट यहाँ पे ओपन करवाना है वो आपके सामने पूरी की पूरी लिस्ट आ जाएगी। जैसे यहाँ पे आ रहा है A U platinum average balance पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ, तो मेरे को जीरो बैलेंस वाला करना है तो नीचे आना है थोड़ा सा। नीचे का ऑप्शन आ रहा है एक्सप्लोर अदर अकाउंट टाइप्स, इस पर टिक कर दीजिए। अब नीचे बहुत सारे अकाउंट शो करेंगे, तो यहाँ पे देखिए ये वाला आ रहा है AU digital saving, details आप यहाँ पे टिक करके चेक कर सकते हैं। एवरेज बैलेंस जीरो पर मंथ, तो ये हमारा जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है, ओके। तो नीचे चूज द अकाउंट पे टिक करना है हमें। अब इस वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको स्किप वाले ऑप्शन पे टिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक तो अगर आपको डेबिट कार्ड चाहिए उसके एनुअल चार्जेस है वन सेवेंटी सेवन और इसके अलावा है फ्री चेकबुक। अगर आपको ये दोनों चाहिए तो आप टिक रहने दीजिए, नहीं तो आप इन्हें अनटिक भी कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा वीडियो केवाईसी के लिए, ओके। यहाँ पे कुछ स्टेप है वो समझा देता हूँ। आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, एक ब्लैंक पेपर होना चाहिए और एक पेन होना चाहिए। इसके बाद ये रीडायरेक्ट कर देगा आपको ब्राउजर पे या क्रोम पे। अब यहाँ पे आपके पास इंटरनेट की स्पीड अच्छी होनी चाहिए। इसके अलावा आपका एरिया बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, बैकग्राउंड बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, जिससे आपका जो फेस है वो बिल्कुल ठीक दिखे। इसके अलावा आपको अपने फ़ोन या फिर लैपटॉप या फिर जिस डिवाइस में आप इसे काम कर रहे हैं उसे इनेबल करना है आपको यहाँ पे location, camera, microphone and popup permission. Last step है हमारा फ्रेम, ठीक है। आपको बिल्कुल वीडियो केवाईसी के दौरान बिल्कुल फ़ोन के फ्रेम में होना है, यानी कि अगर आप लैपटॉप में, वेबकैम में या फिर मोबाइल से काम कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल डिवाइस के जो बिल्कुल फ्रेम होता है उसके अंदर आना है, तभी सही से बात हो पाती है, ओके। इसके बाद इनिशिएट वीडियो कॉल, इस पर आपको टिक कर देना है। अब आगे का प्रोसेस क्या है, जो भी डिटेल आपने यहाँ पे फिल करी है वो आपसे पूछी जाएंगी, आपको यहाँ पे लाइव बताना पड़ेगा। सेकंड पर्सन से आप पूछ के बताते हैं तो यहाँ पे वीडियो केवाईसी कैंसिल कर दी जाएगी और आपका अकाउंट ओपन नहीं होगा, ठीक है ना। आपके पास Aadhaar card, PAN card, blank paper और एक पेन होना चाहिए और जो डिटेल वो मांगते हैं वो आपको वहाँ पे दिखानी है, फ्रंट बैक कैमरे जिसे भी वो कहते हैं, ठीक है। और आपकी वीडियो केवाईसी यहाँ पे डन हो जाएगी। इसके बाद आपका account number, IFSC code, branch code सब कुछ यहाँ पे स्क्रीन पे शो हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको AU small finance bank zero balance saving account online open करना है। बाकी इससे रिलेटेड कोई और क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.